बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों आप सभी का आपके प्यारे यूट्यूब channel में। दोस्तों आज आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा BEML limited की आई हुई वैकेंसी के बारे में जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आती है। तो इसका Form कैसे फिलअप करना है, पूरा प्रोसेस जो है स्टेप बाय स्टेप। इसके साथ साथ दोस्तों इस वैकेंसी में क्या क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि एग्जामिनेशन डेट, पैटर्न कब होगा, कहाँ पे होगा, क्या लास्ट डेट है, सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो बने रहिए आप हमारे साथ, वीडियो को एक बार पूरा देखिएगा दोस्तों, तभी जो आपको सारी डिटेल जो है आपको यहाँ पे मालूम चलेगा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे, इसके बाद जो है Form को फिलअप करके स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको यहाँ पे बताएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो है वैकेंसी निकल रखी है। अगर बात किया जाए मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए जो है वैकेंसी आ रखी है, ये जो है परमानेंट वैकेंसी है। फ्रेशर्स कैंडिडेट जो है Form को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे B B tech in mechanical, electrical और ट्रिपल ई ब्रांच वाले कैंडिडेट जो है एलिजिबल हैं। सेवेंटी परसेंटेज जो यहाँ पे रिक्वायरमेंट है, चालीस हज़ार से लेकर एक लाख चालीस हज़ार तक जो यहाँ सैलरी है। पच्चीस साल जो है दोस्तों यहाँ पे एज लिमिट रखी गई है जनरल कैंडिडेट के लिए। ओबीसी के लिए अट्ठाईस साल, एस सी के लिए तीस साल यहाँ पे एज लिमिट रखी गई है। इनिशियली जो है दोस्तों आपको यहाँ पे ट्रेनिंग में रखा जाएगा। ट्रेनिंग के दौरान दोस्तों आप, आपको जो है यहाँ पे पूरी सैलरी मिली जाएगी, मिलेगी, जहाँ पे चालीस हज़ार मिलेगी पर मंथ। जैसे आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट होगी तो आपकी जो बेसिक पे है एक लाख चालीस हज़ार तक यहाँ पे हो जाएगा। Then दोस्तों यहाँ पे अगर बात की जाए और क्या क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, तो यहाँ पे दोस्तों एज लिमिट तो मैंने आपको बता दिया, और बाकी जो इन्फॉर्मेशन है जैसे कि यहाँ पे इसके एग्जामिनेशन पैटर्न के रिगार्डिंग और कैसे अप्लाई करना है, क्या लास्ट डेट है। तो Form की लास्ट डेट जो है दोस्तों पंद्रह दिन के लिए Form एक्टिवेट हुआ है, तो तीस मार्च दो हज़ार बाईस जो है इसकी लास्ट डेट है। तो चलिए दोस्तों Form को कैसे फिलअप करना है उसके रिगार्डिंग बात करते हैं। इसके बाद जो है मैं आपको यहाँ पे बाकी इन्फॉर्मेशन बताऊंगा। तो Form को फिलअप करने के लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आपको करना क्या है, आपको क्लिक करना है सबसे पहले रजिस्ट्रेशन पे। रजिस्ट्रेशन में दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आएगा, जहां पे दोस्तों सारा इन्फॉर्मेशन जो मैंने आपको बताया है वो बताया होगा। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे टिक कर लेना है I agreement and term and condition को। अगर आप देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे पोस्ट अप्लाइड फॉर, तो यहाँ पे जो आपको सेलेक्ट करना है, तो जो भी पोस्ट है जैसे कि मैनेजमेंट ट्रेनिंग ग्रेड टू है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना नाम लिखना है, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, आपको अपना मेल आईडी देना है, मोबाइल नंबर डालना है, पासवर्ड डालना है और री इंटर पासवर्ड डालना है। तो चलिए दोस्तों हम सारा चीज़ जो है फिलअप कर देते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हम जो है अपना सारा इन्फॉर्मेशन जो है फिलअप कर चुके हैं। अब पासवर्ड जो है दोस्तों आप कोशिश ये कीजिएगा कि इसमें जो है एक स्पेशल कैरेक्टर और इसमें जो है एक नंबर न्यूमेरिकल वगैरह भी हो, ताकि उससे क्या होता है कि जो पासवर्ड रहेगा दोस्तों यहाँ पे देखिए आपका उसमें upper case, lower case, special character यहाँ पे रिक्वायरमेंट है। तो आप जो है पासवर्ड कुछ इस प्रकार बनाइएगा जिसमें एक कैपिटल लेटर भी होना चाहिए, एक स्मॉल लेटर भी होना चाहिए और एक जो है यहाँ पे आपका स्पेशल कैरेक्टर भी यूज़ होना चाहिए। तो ये पासवर्ड जो आपको इस कुछ इस प्रकार बनाना है। तो चलिए हम पासवर्ड बनाते हैं इस प्रकार। इसके बाद दोस्तों ये सारा इन्फॉर्मेशन डालने के बाद आपको करना क्या है, नीचे जाना है और यहाँ पे जो है रजिस्टर का ऑप्शन है, इस पे जाके क्लिक कर देना है।
तो दोस्तों जैसे ही आप रजिस्टर करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का पॉपअप खुल के आएगा। यहाँ पे लिखा गया है कि जो आपका रजिस्टर्ड रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। आपका यूजर आईडी और पासवर्ड जो आपके मेल आईडी में जो है सेंड कर दिया गया है। तो आपको करना क्या है, आपको अपना मेल आईडी चेक करना है। तो मेल आईडी जो है आप चेक कर लीजिए, यहाँ पे ओके क्लिक कीजिए। अब ओके क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेंट लॉगिन है, एप्लीकेशन लॉगिन को इसको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको करना क्या है, आपको जो है मेल आईडी अपना चेक करना है। मेल आईडी में दोस्तों आपका जो है यूज़र आईडी और पासवर्ड वगैरह आया हुआ है तो वो डाल लेना है। तो चलिए दोस्तों हम जो है यहाँ पे अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड जो है डाल देते हैं। तो रजिस्टर करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का प्लेटफॉर्म आया है। अगर मान लीजिए आप अपना पासवर्ड भूल चुके हैं तो आप जो है गेट पासवर्ड को क्लिक करेंगे तो आपका पासवर्ड जो है फिर से भेज जाएगा आपके मेल आईडी पे। तो यहाँ पे देखिए पर्सनल डिटेल जो है सबसे पहले फिलअप करना है। अभी देखिए आपको अपने फादर का नाम लिखना है, जो भी आपके फादर का नाम हो दोस्तों आप यहाँ पर मेंशन कर दीजिए। इसका दोस्तों यहाँ पे आपके मदर का नाम जो है लिखना है। इसका दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अपना डेट ऑफ बर्थ लिखना है, जो भी आपको डेट ऑफ बर्थ लिखना है आप यहाँ पे लिख सकते हैं, जो भी आपका है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आप अपना डेट ऑफ बर्थ लिखने के बाद आपको यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करना है, जो भी आपका यहाँ पे जेंडर है उसे सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए डेट ऑफ बर्थ के लिए आप जो है यहाँ पे ईयर सेलेक्ट करेंगे। अगर आप मैनुअली लिखते हो तो वहाँ पे प्रॉब्लम हो सकता है। यहाँ पे चलिए हम कर देते हैं। तो जो भी आए आपको कुछ इस प्रकार जो अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। ये करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपको मैरिटल स्टेटस बताना है, मैरिड है कि अनमैरिड है, कैटेगरी बतानी है, क्या कैटेगरी है आपकी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपको पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है तो येस नो में जो है जवाब देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है अगर आप ई डब्ल्यू एस हैं तो येस नो में जो जवाब देना है। यहाँ पे जो है आधार आइडेंटिटी में आधार कार्ड नंबर जो है आपको यहाँ पे लिखना है। तो आधार कार्ड नंबर जो है यहाँ पे दोस्तों मैंडेटरी है, ध्यान रखिएगा। तो आधार कार्ड नंबर जो है आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। इसका सेव एंड कंटिन्यू पे करके आप आगे बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू को आप जैसे क्लिक करते हैं तो आपको जो है यहाँ पे कुछ इस प्रकार का प्लेटफॉर्म आता है, इसको ओके कर देना है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या क्या इन्फॉर्मेशन मांगी जाती है आपसे। तो यहाँ पे जो है आपसे एड्रेस वगैरह पूछा जा रहा है, तो जो भी आपका एड्रेस हो आप यहाँ पे अपना एड्रेस डाल सकते हो। यहाँ पे जो है आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर सकते हो कि कौन से स्टेट से जो है आप बिलोंग करते हो। यहाँ से आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर सकते हो, जो भी आपकी डिस्ट्रिक्ट है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से जो है आप जब नीचे यहाँ पे जाते हो तो आपसे जो है नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस पूछा जाता है और पिन कोड पूछा जाता है। तो ये सारा इन्फॉर्मेशन जो है आप डाल देंगे। इसके बाद दोस्तों अगर आपका क्रॉस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो इसको टिक कर लेंगे। टिक करने के बाद इसको सेव एंड कंटिन्यू को आप क्लिक कर देंगे तो आपके सामने यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन सेव सक्सेसफुल आ जाएगा। अब जो है इसको ओके करते ही आप देखेंगे आपसे क्वालिफिकेशन के बारे में पूछा गया है। तो यहाँ पे देखिए टेंथ के बारे में पूछा गया है कि कौन सा बोर्ड है आपका। इसके बाद यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग पूछा गया है, जो भी आपका ईयर ऑफ पासिंग हो आप यहाँ पे बता सकते हैं। तो आपका जो भी ईयर ऑफ पासिंग है आप यहाँ पे डाल दीजिए। इसके बाद यहाँ पे परसेंटेज पूछा गया है, परसेंटेज डाल दीजिए। यहाँ पे डिवीजन जो है आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं।
अगर आपका सी जी पी ए है तो आप जो है formula for the conversion of C G P A यहाँ पे डाल सकते हैं। तो मतलब आपको जो है परसेंटेज जो है सी जी पी ए को परसेंटेज में कन्वर्ट करना पड़ेगा। कौन सा फॉर्मूला यूज़ किए वो फॉर्मूला यहाँ पे लिखना पड़ेगा। इसी तरह दोस्तों यहाँ पे जो है टेंथ और ट्वेल्थ के बारे में पूछा गया है। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो आपको जो है डिप्लोमा के बारे में डालना है। अगर ट्वेल्थ कर रखा है ट्वेल्थ डालना है। कौन से बोर्ड से किया हुआ है ये डालना है। पासिंग ऑफ ईयर डालना है, तो जो भी आपका पासिंग ऑफ ईयर हो, परसेंटेज वगैरह कितने आपने पाए हुए हैं आप ये डाल सकते हैं। यहाँ पे डिवीज़न भी आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे जब आप नीचे आते हो तो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे आपको ग्रेजुएशन के बारे में बताना है। तो ग्रेजुएशन में देखिए बी कर रखे हैं, बीटेक कर रखे हैं, जो भी कर रखे हैं आप यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे यूनिवर्सिटी का नाम डाल सकते हैं, जो भी यूनिवर्सिटी का नाम हो। पासिंग ईयर डाल सकते हैं कि पासिंग ईयर वगैरह क्या है यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे परसेंटेज डाल सकते हैं, कितना परसेंटेज जो है आपने पाया। यहाँ से जो है आप अपना डिवीज़न सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे आप क्लिक कर देंगे तो आपका जो फॉर्म है वो एप्लीकेशन सक्सेसफुली सेव होके इस प्रकार आ जाएगा। अब यहाँ पे डॉक्यूमेंट जो आपको अपलोड करने हैं, जो फाइल का साइज़ है वो पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए और यहाँ पे जो है सौ के बी से लेके तीन सौ के बी तक जो है फ़ोटोज़ जो है अपलोड करना है। मतलब यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट है इन्हें अपलोड करना है। तो फ़ोटो अपलोड करने के लिए आपको इसको ऊपर स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे फ़ोटो जो है आपको मैक्सिमम पचास के बी और मिनिमम जो है तीस के बी जे पी जी फॉर्मेट में होना चाहिए। इस तरह सिग्नेचर भी जो है पचास से तीस के बी जो है होना चाहिए। तो यहाँ पे जो है आपको चूज़ फाइल पे जाना है, चूज़ फाइल को सेलेक्ट करना है। जहाँ पे भी दोस्तों आपकी फ़ोटोज़ होंगी आपके सिस्टम में या फिर कंप्यूटर में या फिर आपके मोबाइल में, तो आपका कुछ इस प्रकार आ जाएगा। तो आपको करना क्या है, आपको वो सारी इन्फॉर्मेशन को जहाँ पे भी आपने सेव कर रखा है उसको सेलेक्ट कर लेना है। एग्जाम्पल तौर पे मैंने ये फ़ोटो जो है सेलेक्ट कर लिया। अब मैं यहाँ पे सिग्नेचर भी सिलेक्ट कर लूँगा, जो भी मेरा सिग्नेचर है। तो यहाँ पे देखिए मैं सिग्नेचर भी सिलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे फाइल साइज़ अगर आपका रॉन्ग होगा तो कुछ इस प्रकार का एरर मैसेज आ जाएगा। तो यहाँ पे सिग्नेचर जो है आपको सही साइज़ का सिग्नेचर जो है होना ज़रूरी है। तो आप जो है अपना सिग्नेचर वगैरह भी यहाँ पे सही साइज़ होना चाहिए सिग्नेचर का, तो थोड़ा उसको ध्यान रखिएगा कि आपका जो सिग्नेचर है वो साइज़ सही होना चाहिए। तो चलिए हम जो है यहाँ पे सिग्नेचर भी आपको अपलोड कर देते हैं। थोड़ा सा एरर आ रहा है तो हम साइज़ उसको सही कर लेंगे। आप भी अगर लगता है आपके पास साइज़ नहीं है तो आप साइज़ मेंटेन कर लीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट में आपको सारे डॉक्यूमेंट जो है पीडीएफ फॉर्मेट होना चाहिए और ये जो है यहाँ पे चूज़ फाइल पे जाना है। सबसे पहले आइडेंटिटी कार्ड का, टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट और बीटेक का सर्टिफिकेट। और यहाँ पे देखिए बीटेक का ऑल सेमेस्टर मार्कशीट जो है यहाँ पे एक में मर्ज होना चाहिए। इन सब के डॉक्यूमेंट जो यहाँ पे मांगेगा। ये सब करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आई here by है, इसको आप सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे जो है सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे तो आपका जो फॉर्म है वो सेव हो जाएगा। अब दोस्तों बहुत से कैंडिडेट ऐसे होंगे जो पूछ रहे होंगे कि इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए हमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। तो देखिए हमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट है मतलब एप्लीकेशन फॉर्म के रिगार्डिंग। तो यहाँ पे दोस्तों मैं एप्लीकेशन फॉर्म के रिगार्डिंग बता दूँ।
पाँच सौ रुपये का जो है यहाँ पे एप्लीकेशन form रखा गया है। तो एप्लीकेशन form कहाँ से फिलअप करना है, ये डॉक्यूमेंट और सारे तो आप अपलोड कर लेंगे, मुझे मालूम है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन जो पेमेंट है, देखिए देखिए पेमेंट करने के लिए आपको जो है जब नीचे आते हैं तो यहाँ पे देखिए पेमेंट चालान का ऑप्शन है, या फिर दोस्तों आप जो है चालान कहाँ से पाएंगे एस बी आई कलेक्ट के थ्रू, तो आप यहाँ पे लिंक दिया गया है, इस लिंक को आप क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप लिंक को क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो एप्लीकेशन form है वो जनरल ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये का रखा गया है। तो आप जो है यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। तो वो पेमेंट ट्रांजेक्शन नंबर जो है और इसकी जो रिसिप्ट है वो आपको अपलोड करनी पड़ेगी। तो पेमेंट करने के लिए सबसे पहले आपको इस प्रकार यहाँ पे जाना पड़ेगा। यहाँ पे जो है आपको कुछ इस प्रकार जो है ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जो है सेलेक्ट स्टेट, तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो आप थोड़ा आराम से यहाँ पे कीजिएगा। यहाँ पे ऑल इंडिया को सिलेक्ट कर लेना है। ऑल इंडिया सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हमने ऑल इंडिया सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे गो है, गो को क्लिक कर देंगे। ग्लो करने के बाद यहाँ पे देखिए BEML आ गया अपने आप। अब यहाँ पे जो है पेमेंट कैटेगरी पूछा है, तो जो भी आपकी कैटेगरी है यहाँ पे देखिए रिक्रूटमेंट, ये नंबर है रिक्रूटमेंट नंबर, इसको जो आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब इसको सेलेक्ट करते ही आप देखेंगे यहाँ पे सारा इन्फॉर्मेशन, आपका कैंडिडेट का नाम, father name, date of birth, mobile number, email ID, position, कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ये पोस्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद इसको जब आप नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे कैटेगरी आती है, तो जो भी आपकी कैटेगरी है आप अपना कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे पाँच सौ रुपये का एप्लीकेशन form रखा गया है, तो यहाँ से जो है आप पेमेंट कर सकते हैं। ये सारा इन्फॉर्मेशन फिलअप करके सबमिट कर देंगे तो आप जो है अपने डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड किसी से भी जो है यहाँ पे form को फिलअप कर सकते हैं एप्लीकेशन। तो वही एप्लीकेशन नंबर जो आएगा, मतलब जब आप ट्रांजेक्शन नंबर जिसे हम बोलते हैं वो नंबर आएगा, वो उसको आप सेव करके लीजिएगा। इसके साथ साथ दोस्तों एक पीडीएफ टाइप का डाउनलोड होगा, वो आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। तो ये सारा चीज़ जब आप अपलोड कर देंगे, इसके बाद जो आप सबमिट करेंगे, मतलब सेव एंड कंटिन्यू करेंगे, तो आपका जो form है वो पूरा सबमिट हो जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आप यहाँ पे form को फिलअप कर सकते हैं। बाकी जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी इस वैकेंसी रिगार्डिंग मैंने हम बता दिया है। अब हम बातें हैं एग्जामिनेशन पैटर्न और इसके सिलेबस के बारे में और इसके एग्ज़ाम सेंटर के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे देखेंगे अगर आप, जब आप इसका notification पढ़ते हैं तो यहाँ पे ऐसा कुछ दिया नहीं गया है कि इसका एग्जामिनेशन वगैरह कहाँ पे होगा, लेकिन जहाँ तक मैं समझता हूँ इसका जो एग्जामिनेशन सेंटर है दोस्तों वो आपका ऑल ओवर इंडिया हो सकता है। और हालांकि यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर पूछा नहीं है, लेकिन फिर भी ये देंगे, तो उसके लिए आपको जो है इंतज़ार करना पड़ेगा। और कैसे कहाँ से मिलेगा ये सब जो है आपको इन, इनके वेबसाइट या फिर दोस्तों जो आपने मेल आईडी दे रखा है उस पर जो है आप इनका इन्फॉर्मेशन जो है उन उस पर जो है सेंड कर जाएगा आपकी मेल आईडी पे, तो वहाँ से जो आपको मालूम चल सकता है। सिलेबस के रिगार्डिंग दोस्तों जब इसका इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन सिलेबस के रिगार्डिंग आ जाएगा तो मैं उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। आज के बस इतना ही, यही चीज़ जो है आप लोग को बतानी थी। आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो जो है आप लोग की हेल्पफुल रहा है। मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching and listening.